ब्रह्मांड के अतीत को जानने के संदर्भ में हमने ब्रह्मांड की शुरुआत और हमारे सौर परिवार की उत्पत्ति के विषय में जाना। अब हमारे प्यारे ग्रह पृथ्वी के इतिहास के बारे में जानेंगे कि कब और किन परिस्थितियों में हमारी प्यारी पृथ्वी का जन्म हुआ और उसके जन्म से लगातार पृथ्वी में होने वाले बदलाव हुए थे। ये बदलाव कब हुए और कब यहाँ पर प्रथम जीव उत्पन्न हुआ और हम मानव कब अपने वजूद में आए और हम मानवों के इतिहास की वास्तविकता क्या है, इन सभी प्रश्नों के उत्तर को इतिहास व विज्ञान के झरोखे से जानने का प्रयास किया जाएगा। वैज्ञानिक व ऐतिहासिक दृष्टि से हमारे अतीत को जानने के लिए कई प्रकार के कालखंडों का सहारा लिया जाता है, मगर सबसे प्रचलित व सरल विधि भू कालक्रम विधि के तहत हम पृथ्वी के बीते अतीत को जानने का प्रयास करेंगे। पृथ्वी के इतिहास को मुख्यतः चार अवधियों में बांटा जाता है, जिसे इओन कहा जाता है, जिसमें से पहला है Hadean इओन। इसका कालखंड पृथ्वी के जन्म यानी चार दशमलव पांच चार अरब वर्ष पूर्व से लेकर चार अरब वर्ष पूर्व का था। इस कालखंड में प्रोटो प्लेनरी डिस्क से पृथ्वी के जन्म से लेकर चंद्रमा के निर्माण की घटनाओं को ये समेटे हुए हैं। दूसरा कालखंड है आर्कियन इओन। इसकी शुरुआत आज से चार अरब वर्ष पूर्व हुई और अंत दो दशमलव पांच अरब वर्ष पूर्व यानी ढाई अरब वर्ष पूर्व हुआ। यह कालखंड प्रारंभिक जीवन की शुरुआत के लिए जाना जाता है। तीसरा है प्रोटेरोजोइक इओन, जिसकी शुरुआत आज से ढाई अरब वर्ष पूर्व हुई और यह तिरपन करोड़ अट्ठावन लाख वर्ष पूर्व तक चला। यहां पर जटिल जीवन तंत्र को देखा जाता है। बहुकोशीय जीव, प्रारंभिक पौधे, जानवर व कवकों का जन्म हुआ।
चौथा है फेनरोजोइक इओन, जिसकी शुरुआत आज से तिरपन करोड़ अट्ठासी लाख वर्ष पूर्व हुई और यह कालखंड वर्तमान में भी चल रहा है। इस कालखंड में विभिन्न प्रकार के जटिल जीवन तंत्र से पृथ्वी भर जाती है। सरीसृप, डायनासोर और स्तनधारी जीव उभर कर धरती पर अपना प्रभुत्व जमाते हैं, जिसमें मनुष्य, जिसने हाल में ही विकसित होकर हमारी पृथ्वी पर सफलता प्राप्त की है। तो इस प्रकार पृथ्वी के भौगोलिक व पर्यावरणीय बदलाव के आधार पर हम पृथ्वी के इतिहास को आगे जानने का प्रयास करेंगे। पहले Hadean कालखंड की मुख्य घटनाएँ निम्नलिखित थी, जिसमें से पहला है पृथ्वी का एकीकरण, दूसरा है महासागरों का निर्माण, तीसरा है चंद्रमा का निर्माण, चौथा है पृथ्वी के केंद्र में समृद्धि, पांचवा है पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र, छठा है विलंबित बमबारी का चरण। Hadean शब्द ग्रीक देवता हेडस से आया है, जिनको पृथ्वी के प्रारंभिक चरण नरक जैसी स्थितियों से जाना जाता है। Hadean इओन की मुख्य घटनाओं में पृथ्वी के एकीकरण को देखा जाता है। सौर निहारिका के ढहने के कारण सूर्य व उसके विभिन्न ग्रहों व उनके घटकों का निर्माण हुआ और इसी घटना के तहत हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ। यह घटना आज से लगभग चार दशमलव पांच चार अरब वर्ष पहले घटी थी। गुरुत्वाकर्षण ने सौर परिवार के घटकों के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। प्रारंभ में प्रोटोप्लेनरी डिस्क की सामग्री में धूल व बादल इनके आपस में जुड़ने के कारण इन्होंने गुच्छों का आकार लिया और लगातार उनमें वृद्धि होती गई। गुरुत्वाकर्षण बल ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और धीरे-धीरे इस एकीकरण ने हमारे पृथ्वी ग्रह को आकार देना शुरू किया और हमारी पृथ्वी का जन्म हुआ। यह सिलसिला लगातार जारी रहा। क्षुद्र ग्रह व धूमकेतु लगातार पृथ्वी की सतह से टकराते रहे और मैग्मा या लावे के कारण धरती गर्म हो गई थी। दूसरी घटना है महासागरों का निर्माण। पृथ्वी के Hadean काल से ही पानी होने के प्रमाण मिले हैं। पृथ्वी पर पानी होने की उत्पत्ति के लिए यह स्वीकार किया जाता है कि यह पृथ्वी के अंदर से उत्पन्न हुआ। यह माना जाता है कि धूमकेतु जो बर्फ व धूल का मिश्रण होते हैं, जिसमें बर्फ के रूप में जमा हुआ पानी हो सकता है, और संभवतः उल्का पिंडों में जिसमें यह रहा होगा, इन सभी का लगातार पृथ्वी से टकराव हो रहा था। तो सर्वमान धारणा और प्रमाणों के आधार पर पृथ्वी पर पानी इसके प्रारंभिक चरण में ही उपलब्ध हो गया था। तीसरी घटना, चंद्रमा का निर्माण। Hadean काल की महत्वपूर्ण घटनाओं में हमारे चंद्रमा का निर्माण एक महत्वपूर्ण घटना थी। वैसे तो चंद्रमा के निर्माण के लिए कई परिकल्पनाएँ हैं, मगर चंद्रमा और पृथ्वी के चट्टानों के नमूनों और अन्य परीक्षणों के आधार पर Hadean काल में पृथ्वी से मंगल ग्रह के आकार का ग्रह, जिसे थिया ग्रह कहा जाता है, इसकी भीषण टक्कर हुई। यह टक्कर पृथ्वी से सीधे न होकर इसके किनारे पर हुई और यह टक्कर इतनी भीषण थी कि इसके कारण एक बड़ा हिस्सा मलबे के रूप में दूर तक उछला और यही मलबा धीरे धीरे चंद्रमा के रूप में परिवर्तित हो गया और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण ने चंद्रमा को अपने नियंत्रण में ले लिया और तब से चंद्रमा हमारी पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है। चंद्रमा के निर्माण का पृथ्वी के जलवायु पर गहरा प्रभाव पड़ा। चंद्रमा ने न केवल पृथ्वी के घूर्णन को धीमा किया, बल्कि इसके प्रभाव के कारण पृथ्वी अपनी धुरी पर झुक गई। यह चंद्रमा ही है जिसके कारण पृथ्वी में अधिक संतुलित जलवायु का विकास हुआ। चौथी घटना, पृथ्वी के केंद्र में समृद्धि। जैसा कि पृथ्वी पर लगातार क्षुद्र ग्रहों व उल्का पिंडों का टकराना जारी रहा, इस कारण पृथ्वी के केंद्र में भारी सामग्रियाँ जमा हो गई और इसका केंद्र लोहे व जस्ते जैसी भारी सामग्री से मिलकर बन गया। पांचवी घटना, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र। पृथ्वी के कोर में भारी सामग्री जैसे लोहे का जमावड़ा हो रहा था, जिसने आंतरिक भारी केंद्र को स्थापित कर दिया। आंतरिक कोर के कारण संवहन धाराएँ पैदा हुई और इसने इसके चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण किया। इसका विकास Hadean काल में ही हुआ, जिसने सौर किरणों को विक्षेपित किया और इसी ने पृथ्वी पर जीवन के वातावरण को अनुकूल कर दिया। छठी घटना, विलंबित बमबारी चरण। Hadean काल के अंतिम चरण में बड़ी संख्या में क्षुद्र ग्रह और धूमकेतु पृथ्वी से टकरा रहे थे। यह टकराव बेहद भीषण था।
इस कारण पृथ्वी का बड़ा हिस्सा गर्मी के कारण पिघल गया। यह वह काल था जहाँ पर पृथ्वी सहित चंद्रमा व अन्य ग्रहों पर उल्का पिंडों की भारी बमबारी हो रही थी और इस प्रकार Hadean काल खत्म हुआ और आर्कियन इओन काल की शुरुआत हुई। Hadean काल के प्रमाण या चट्टानें जो लगातार भौगोलिक परिवर्तनों के कारण पिघल गई थीं, मगर उन्हें दुर्लभ रूप में आज भी धरती पर पाया जाता है, जिन्हें जिरकॉन चट्टान कहा जाता है। उदाहरणों में जैक हिल्स मध्य पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में पहाड़ियों की एक श्रृंखला है। इन्हें आज तक पाए गए स्थलीय मूल ग्रह की सबसे पुरानी सामग्री के स्रोत में जाना जाता है। Hadean जिरकॉन जो आज से लगभग चार अरब चालीस करोड़ वर्ष पूर्व बने थे। तो इस Hadean काल की तुलना प्रलय से की जाती है। लगातार उल्का पिंडों, धूमकेतु, क्षुद्र ग्रहों के टकराव के कारण पृथ्वी की स्थिति अस्थिर थी। हालाँकि हमें इस काल में जीवन के प्रमाण नहीं दिखाई देते हैं, मगर जीवन के आदिम रूप की संभावनाओं को भी देखा जाता है। तो इस प्रकार Hadean इओन काल खत्म हुआ और आर्कियन इओन काल की शुरुआत हुई। अब आगे आर्कियन इओन काल की महत्वपूर्ण घटनाओं को जानने के लिए बने रहिए। धन्यवाद।